Hello everyone, hi this is Vijay Thakkar and welcome back to my new video. आज के वीडियो में मैं बेसिकली आप लोगों को दो चीज़ें दिखाने वाला हूँ। एक पार्ट तो वो है जो हमारा वीकली एनालिसिस होता है वीडियो का। अब ये वीकली एनालिसिस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे स्टॉक शेयर करने वाला हूँ जो ब्रेकआउट दे रहे हैं। एक स्टॉक ऐसा है जो स्विंग बाय दे रहा है, मतलब वो स्विंग बाय बन रहा है, और एक स्टॉक ऐसा है जो बेसिकली बाय तो है पर वो रिटेस्ट के वजह से बाय है। तो ये सारे जो भी स्टॉक्स मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाला हूँ बहुत ही अच्छी रिटर्न दे सकते हैं आने वाले वीक के टाइम पे। तो ये स्टॉक्स मैं आप लोगों के साथ पहले डिस्कस करूँगा, उसके बाद मैं आप लोगों को बताऊँगा कि कैसे मैंने लास्ट वीक में, मतलब बेसिकली लास्ट वीक में मंडे को हॉलीडे था, तो टोटली चार दिन ही थे कुछ हमारे पास ट्रेडिंग डेज के लिए। तो चार दिन में मैंने कैसे मेरे एक क्लाइंट के अकाउंट में थ्री लाख एटी थाउजेंड का Profit किया था, ये वीडियो में हम लोग ये सारी चीज़ें देखने वाले हैं। तो चलो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग मेरी स्क्रीन पे जाके देखते हैं कि मैंने कौन से स्टॉक्स आप लोगों के लिए निकाल के रखे हैं ये वीक के लिए, और मैंने वो थ्री लाख एटी थाउजेंड का Profit जो है वो कैसे किया था।
हम लोग हमारा एनालिसिस पहले Nifty से स्टार्ट करते हैं। हम लोग देखते हैं आने वाले वीक में Nifty क्या परफॉर्म कर सकता है। तो ये जो Nifty का आप चार्ट देख रहे हो, Nifty का डेली चार्ट है। अभी मैंने ट्वेंटी फर्स्ट मई को जो ये एरो मैंने यहाँ पे दिखाया है, वो मई को मैंने ट्वेंटी फर्स्ट मई को मैंने एक ट्वीट किया था कि Nifty अगर 8800 ब्रेक नहीं करेगा तो हम लोग शायद आने वाले टाइम में नाइन ट्रिपल एट भी देख सकते हैं और टेन थाउजेंड फोर हंड्रेड भी देख सकते हैं। तो वो लेवल ये था। तो क्या हो रहा था ना चार्ट में कि Nifty कंटिन्यूसली 8800 वाले लेवल से रिवर्स हो रहा था। अगर ये कैंडल को मैं पीछे भी ट्रैक करता हूँ तो यहाँ पे भी Nifty ने 8800 का जो था सपोर्ट लेवल को रिस्पेक्ट किया था और वापस से Nifty 9888 तक आया था। तो अभी मेरा लॉजिक क्या था कि भाई Nifty अगर 8800 ब्रेक नहीं करेगा तो Nifty नाइन ट्रिपल एट तक तो जाएगा, जो अभी Nifty ने पहले हाई मारा था, जो आप यहाँ पे देख सकते हो, मैंने एरो करके दिखाया है। अभी मेरा प्लानिंग ये था कि भाई market अगर 9160 जो ये कैंडल का हाई था, एटीन्थ मई के कैंडल का हाई था, अगर ये Nifty ब्रेक करेगा वैसे मैं Nifty में बाय कर दूंगा और Nifty में मेरा पहला टारगेट रहेगा 9600, जो मैंने यहाँ पे आप लोगों को दिखाई, ये मेरा रेजिस्टेंस था, जो रेजिस्टेंस मतलब बहुत टाइम से Nifty ब्रेक करने की ट्राई कर रहा था पर ब्रेक हो ही नहीं रहा था। तो अभी आप लोग अगर देख सकते हो पूरे वीक में market ने 8800 को ब्रेक नहीं किया और अभी कल अगर हम देखें तो Nifty 9598 तक आके Nifty ने एक हाई मारा था और Nifty क्लोज भी 9580 के आसपास हुआ है। तो अभी मेरे लिए जो Nifty में मेजर रेजिस्टेंस है वो 9600 का रोल प्ले कर रहा है। और अगर मैं बोलूँ कि Nifty में मेरा जो फर्स्ट टारगेट है वो अभी भी नाइन ट्रिपल एट का ही है। अगर मैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन बना देता हूँ तो आप लोगों को कुछ असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न जैसा एक आप लोगों को चार्ट दिखेगा। तो आइडिया ये है ना कि अगर असेंडिंग ट्रायंगल का मैं टारगेट देखूँ तो वो आ रहा है 9400 के आसपास।
पर अभी मेरे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि Nifty पहले 9600 को ब्रेक करे। अगर Nifty आने वाले वीक में 9600 को ब्रेक करता है तो मेरा टारगेट रहेगा इमीडिएटली नाइन ट्रिपल एट, और अगर Nifty नाइन ट्रिपल एट को भी ब्रेक कर देगा तो मेरा टारगेट रहेगा 10,400। मैं समझ सकता हूँ मैं जो टारगेट बोल रहा हूँ वो बहुत ज़्यादा है as per the market right now, but मैं आप लोगों को वही बता रहा हूँ जो मुझे मेरा चार्ट बता रहा है। मैं चार्ट्स को फॉलो करता हूँ, मैं और किसी चीज़ को फॉलो नहीं करता। मैंने अपने लास्ट वीडियो में, मतलब लास्ट संडे के वीडियो में मैंने कुछ ऐसे stock शेयर किए थे जो आने वाले एक साल में बहुत अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। तो मुझे बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि सर market तो अभी बोल रहे हैं कि 6700 जाएगा, 6500 जाएगा, सर market तो ऐसा बोल रहे हैं कि 8000 जाएगा, तो आप ऐसे कैसे बोल रहे हो कि ये एक Investment अपॉर्चुनिटी है। देखिए, अगर market नीचे जाने वाला होता तो market अभी तक वेट नहीं करता, market नीचे चला गया होता। और मैंने आप लोगों के साथ वो वीडियो में जो भी stock शेयर किए थे वो लाइफ टाइम हाई के पास या 52 वीक हाई के पास ट्रेड कर रहे हैं। अगर सच में वो stock में सेलर्स हैवी होते तो वो लाइफ टाइम हाई के पास या 52 वीक हाई के पास ट्रेडिंग नहीं करते होते। देखो आप लोग है ना, पहले मैं हमेशा यही चीज़ को बहुत, मैं बहुत थरोली मानता हूँ कि अगर आप लोग ट्रेडिंग करते हो तो आपके ट्रेडिंग प्लान आपके साथ होने चाहिए। विदाउट ट्रेडिंग प्लान आपको ट्रेड नहीं करना चाहिए। और पहली बात तो आप लोगों को दूसरे लोगों का सुनना बंद कर देना चाहिए। जो बोल रहे हैं कि market भाई साढ़े छः हज़ार आ जाएगा, आठ हज़ार आ जाएगा, वो लोग दो चीज़ हो सकता है, या तो उनका market में पैसा नहीं होगा या तो फिर उन लोगों को बोलने में ये सारी चीज़ें बहुत मज़ा आती होगी। आप लोग टेक्निकल एनालिसिस क्यों सीखते हो? ये सारी चीज़ें सुनने के लिए थोड़ी सीखते हो। आप टेक्निकल एनालिसिस इसलिए सीखते हो कि भाई आप चार्ट देखो और अपना ट्रेड करो। तो ये मेरा एनालिसिस है Nifty के लिए। अभी हमारे लिस्ट में आज का जो फर्स्ट stock है वो सिप्ला है। ये सिप्ला का जो मैं आप लोगों को चार्ट दिखा रहा हूँ, ये मैं मंथली का चार्ट दिखा रहा हूँ। अभी सिप्ला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के पास आके ट्रेड कर रहा है। मंथली में उसको जो रेजिस्टेंस है वो सिक्स सेवेंटी एट रुपीज़ का है। अभी Cipla right now six forty eight rupees पे ट्रेड कर रहा है। मंथली में सिप्ला ने सिक्स सेवेंटी एट ब्रेक कर दिया तो मेरा इमीडिएट टारगेट सिप्ला में रहेगा सेवन सिक्सटी, सेवन फिफ्टी का। अगर मैं यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन भी बना देता हूँ सिप्ला में, तो ये मंथली में जो ट्रेंड लाइन है वो सिप्ला ने अभी रिसेंटली ब्रेक किया है। मेरे लिए सिप्ला आने वाले टाइम में बहुत ही फोकस में रहेगा, मतलब आने वाले वीक शायद एक महीने तक भी अच्छा रिटर्न दे सकता है। तो सिप्ला अगर ब्रेक करता है 678 तो आपको इसमें स्टॉप लॉस रखना है 570 के आसपास। इसमें अपना पहला टारगेट रहेगा समवेयर अराउंड 800। और इसमें अगर फाइनल टारगेट आपको कैलकुलेट करना है तो मैंने आप लोगों को पहले भी बहुत सारे वीडियो में शेयर किया है। आप लोगों को सिर्फ प्राइस रेंज को सिलेक्ट करना है और प्राइस रेंज आपको लगा के देखनी है कि भाई ब्रेकआउट के बाद वो प्राइस रेंज कहाँ पे जाती है। तो सिप्ला में मैं आप लोगों को मेरा फाइनल टारगेट बता देता हूँ। अगर आप कोई भी सिप्ला को पोजिशनली बाय करना चाहते हो तो सिप्ला में मेरा फाइनल टारगेट 1000 जितना है। तो येस, सिप्ला ये ब्रेकआउट अगर कर देता है 670 के ऊपर तो हम लोग सिप्ला में 1000 का टारगेट देख सकते हैं।
इसके लिए आप लोगों को स्टॉप लॉस रखना है तो आप 570 या 550 का स्टॉप लॉस रख सकते हो। अभी हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट stock है वो एस्कॉट का है। अगर आप एस्कॉट का चार्ट देखोगे तो ये एस्कॉट का वीकली चार्ट है। एस्कॉट भी अभी बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल पे आके ट्रेड कर रहा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को थोड़ी देर पहले यही बताया था, अगर market को गिरना है या फिर समझो एस्कॉट को गिरना है तो एस्कॉट कब का गिर जाता, पर अभी एस्कॉट 52 वीक हाई और आप बोल सकते हो Escorts almost life time high के पास ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब ये है कि अभी एस्कॉट के stock में जो है वो बायर स्ट्रांग है, सेलर स्ट्रांग नहीं है। अगर सेलर स्ट्रांग होते तो वो 52 वीक लो के आसपास ट्रेड करता, लाइफ टाइम हाई के आसपास नहीं। तो एस्कॉट में मेरा ट्रेडिंग प्लान ये रहेगा कि एस्कॉट अगर 639 ब्रेक करता है तो मेरा एस्कॉट में पहला टारगेट रहेगा जो बहुत ही छोटा है 1050 का। एस्कॉट में आप स्टॉप लॉस रख सकते हो 800 का। अगर मैं एस्कॉट का फाइनल टारगेट बोलूँ आप लोगों को तो अगेन मैं ये एस्कॉट लाइफ टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, लाइफ टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो एस्कॉट में मैं पूरी प्राइस रेंज निकालूंगा और प्राइस रेंज को मैं ब्रेकआउट के बाद ऐड कर दूंगा। तो अभी मैं ये प्राइस रेंज को अगर मैं ब्रेकआउट के पास ऐड कर देता हूं तो देखो मुझे एस्कॉट का क्या टारगेट आ रहा है। अगर मैंने ये प्राइस रेंज को एस्कॉट के ब्रेकआउट के बाद ऐड कर दिया तो समवेयर अराउंड 1500 का टारगेट आ रहा है। तो एस्कॉट में मेरा पोजिशनल टारगेट रहेगा 1500 टू 1400। एस्कॉट को आपको बाय करना है 639 के ऊपर। एस्कॉट में आप स्टॉप लॉस लगा सकते हो 790 का। ये मेरा रहेगा एस्कॉट के लिए ट्रेड। हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट stock है वो है बायर कॉप। अगर बायर कॉप का आप ये देखो तो ये मंथली चार्ट है, तो बायर कॉप ने भी अभी मंथली चार्ट पे ब्रेकआउट दिया है। अगेन मैं आप लोगों को वही बोलूंगा कि अगर ये stock में सेलर स्ट्रांग होता तो मंथली ब्रेकआउट नहीं देता, ये लाइफ टाइम ब्रेकआउट है। तो बायर क्रॉप में मेरा स्ट्रेटेजी ये रहेगा, बायर क्रॉप अभी चल रहा है 5380 और 5400 के आसपास। मेरा बायर क्रॉप में स्ट्रेटेजी ये रहेगा, इसको आपको परचेस करना है 5100 के आसपास। अभी बायर क्रॉप भी लाइफ टाइम हाई के पास ट्रेड कर रहा है, तो इसमें भी मैं रेंज कैलकुलेशन देखूंगा कि भाई रेंज कितना आता है। तो इसका रेंज आ रहा है समवेयर अराउंड 2100 पॉइंट का। यही 2100 पॉइंट को मैं ब्रेकआउट के बाद ऐड कर देता हूँ तो मेरा इसमें जो फाइनल टारगेट आ रहा है वो समवेयर अराउंड 7200 का आ रहा है। मैं समझ सकता हूँ कि आप लोगों को अभी मैं भी जो भी टारगेट बता रहा हूँ वो टारगेट सुनने में थोड़े वियर्ड लगते होंगे कि यार इतना टारगेट कैसे आ सकता है, पर मैं आप लोगों के साथ जो चीज़ें शेयर कर रहा हूँ वो टेक्निकल एनालिसिस के कॉन्सेप्ट है। मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये stock ने अगर 5100 के यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है तो इसका अपर रेंज अभी क्या बनता है as per the range calculation. मेरे हिसाब से ये stock 7100 या 7200 तक आ सकता है। अगर आपको ये stock बाय करना है तो आप बाय करिए 5100 के आसपास। इसमें हमारा फाइनल टारगेट रहेगा 7200 और इसमें हमारा स्टॉप लॉस रहेगा 4200। हमारे लिस्ट में जो अभी नेक्स्ट stock है वो डिक्सॉन टेक्नोलॉजी है। अगर आप इसका चार्ट देखोगे तो इसने भी वीकली चार्ट में ब्रेकआउट दिया है समवेयर अराउंड 4800 और 4900 के आसपास। तो इसमें मेरा स्ट्रैटेजी ये रहेगा कि भाई अगर ये 4900, 4800 के ऊपर ट्रेड करता है तो इसमें आपका स्टॉप लॉस रहेगा 4300। अगेन ये लाइफ टाइम ब्रेकआउट पे आ रहा है तो हम लोगों को प्राइस रेंज कैलकुलेशन देखना है। यहाँ से अगर मैं हाई से कैलकुलेट करता हूँ इसके प्रीवियस लो तक और मैं वही रेंज को ब्रेकआउट के बाद ऐड कर देता हूँ तो देखो हम लोगों को टारगेट क्या मिल रहा है। तो ये stock में हमारा फाइनल टारगेट बनेगा 6800। आपको ये stock बाय करना है 4800 के आसपास या 4900 के पास।
इसमें आपका जो स्टॉप लॉस रहेगा वो 4300 है और इसमें हमारा फाइनल टारगेट है वो 6800 के आसपास बनेगा। हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट stock है वो भी हिंदुस्तान यूनिलीवर है। मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि मैं आप लोगों के साथ कुछ ऐसे stock शेयर करने वाला हूँ जो ब्रेकआउट बेसिस पे है और कुछ ऐसे stock शेयर करने वाला हूँ जो मेरे लिए स्विंग बाय बनते हैं। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर का अगर आप चार्ट देखोगे तो मैं हिंदुस्तान यूनिलीवर को वीकली चार्ट पे अभी शिफ्ट करता हूँ। हिंदुस्तान यूनिलीवर में अगर मैं आप लोगों को बोलूँगा कि भाई वीकली टाइम फ्रेम में आपको जो ट्रेंड है वो कौन सा दिख रहा है, तो वीकली टाइम फ्रेम में जो ट्रेंड है वो ऊपर का अभी दिख रहा है। और Trendanalysis में ना दो चीज़ होती है, एक होता है प्राइमरी ट्रेंड और सेकेंडरी ट्रेंड। अभी मैं आप लोगों को प्राइमरी ट्रेंड और सेकेंडरी ट्रेंड बहुत डिटेल में नहीं समझाऊंगा, पर मैं आप लोगों को एक छोटी बात बता देता हूँ कि प्राइमरी ट्रेंड वो होता है जो मेन ट्रेंड होता है, मतलब जो मेन ट्रेंड होता है। तो अभी ये stock में मेन ट्रेंड कौन सा है अगर मैं आप लोगों को स्क्रीन में दिखाता हूँ तो ये stock में मेन जो ट्रेंड है वो अभी पोजिशनली ऊपर का ट्रेंड है, मतलब बहुत सालों से ये stock अप ट्रेंड में ट्रेड कर रहा है। और जो प्राइमरी ट्रेंड होता है वो छोटे-छोटे पुल बैक्स होते हैं, जो छोटे-छोटे फॉल होते हैं उसको हम लोग प्राइमरी ट्रेंड बोलते हैं। तो अगर आप देखोगे यहाँ पे जो हिंदुस्तान यूनिलीवर है, यहाँ से उसने अप ट्रेंड शुरू किया था और अभी भी अप ट्रेंड में ही चल रहा है। तो ये वाली जो अपॉर्चुनिटी है शायद आप लोगों को बाइंग अपॉर्चुनिटी है, तो इसीलिए मैं हिंदुस्तान यूनिलीवर को बाय करूंगा आने वाले वीक में 2050 के आसपास। इसमें मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 1950 और इसमें मेरा पहला टारगेट रहेगा 2300 और मेरा फाइनल टारगेट रहेगा 2600 के आसपास। तो हिंदुस्तान यूनिलीवर आपके लिए बहुत ही एक अच्छा स्विंग बाय बन सकता है with very small stop loss. अगर आप स्टॉप लॉस देखो तो कुछ 150 पॉइंट और 100 पॉइंट का बन रहा है, पर टारगेट अगर आप देखो तो 2300 और 2600 का है, जो बहुत ही अच्छा टारगेट बन सकता है एक स्विंग बाय के लिए। हमारे लिस्ट में जो नेक्स्ट stock है वो है बेसिकली अल्केम लेबोरेटरीज का। अभी आप में से बहुत लोगों को पता होगा कि मेरे पास पर्सनली अल्केम लेबोरेटरीज बहुत टाइम पहले से बाय है। मैंने इसको 2100 और 2300 के रेंज में बाय किया है। अभी अल्केम लेबोरेटरी में अगर आपको मैं बताऊं तो ये बेसिकली रीटेस्ट थियरी से बाय बनता है। यहाँ पे इसको बहुत टाइम पहले रेजिस्टेंस फेस हो रहा था। अल्केम लेबोरेटरी ने यहाँ ब्रेकआउट इसने किया था which is the month of January. अभी जनवरी के बाद अल्केम ब्रेकआउट करके ऑलमोस्ट 2900 तक गया था और वापस से अल्केम अपने ब्रेकआउट वाले जो लेवल है वहाँ पे टच करने आया है। तो अगर आपको अल्केम बाय करना है तो आप बाय कर सकते हो 2200 और 2100 के आसपास। अल्केम में जो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा वो 2000 का और अल्केम में जो मेरा टारगेट है वो मेरा 2900 का फर्स्ट टारगेट रहेगा और जो मेरा फाइनल टारगेट है वो 3300 का है। तो ये अल्केम आपके लिए बहुत ही अच्छा रिटेस्ट थियरी से बाय बन सकता है। अगर आपको फोकस करना है तो आप अल्केम में भी बाय करने के लिए देख सकते हो। यहाँ पे मैंने जितने भी stock शेयर किए हैं आप लोगों के साथ, ये बेसिकली मेरा पर्सनल व्यू है। मैं आने वाले वीक में ये सारे stocks में ट्रेड करने के लिए देख रहा हूँ एज पर माय प्लान। अगर आप लोगों को ये stock में से किसी भी stock में ट्रेड करना है तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर के साथ डिस्कस करने के बाद ही ट्रेड करिएगा। और हाँ, अगर आप लोगों को लगता है कि आने वाले वीक में ये भी stock कोई अच्छा रिटर्न दे सकता है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हो। और मैंने आप लोगों को वीडियो के स्टार्टिंग में बोला था कि मैं, मैंने लास्ट वीक में मतलब चार दिन में मैंने थ्री लाख एटी थाउजेंड का Profit किया था। जो अकाउंट में मैंने थ्री लाख एटी थाउजेंड का Profit किया था उनकी मैं पी एन एल बता देता हूँ। तो बेसिकली ये जो ग्लोबल रिपोर्ट होता है जो मैंने अपने बैक ऑफिस से डाउनलोड किया था, तो आप देख सकते हो statement of nse F O profit and loss अभी यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो पीरियड है वो 26 मई से लेके 30th मई तक का है। अभी यहाँ पे मैंने अपने क्लाइंट का नाम बेसिकली हाइड कर दिया है उनकी प्राइवेसी के लिए। तो आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे Adani enterprise, Adani port, bank Nifty में मैंने ट्रेड किया था। भारती एयरटेल अभी भी मेरा पोजीशन ओपन है। डीएलएफ में मैंने एक पुट लिया था जो मेरा टोटली ज़ीरो हो गया। उसके बाद मैंने एचडीएफसी बैंक में ट्रेड किया था। उसके बाद मैंने जेएसडब्ल्यू ट्रेड, जेएसडब्ल्यू में एक ऑप्शन का ट्रेड किया था। मोस्टली अगर आप यहाँ पे देखोगे तो बहुत सारे जो ट्रेड है वो मेरे फ्यूचर्स में रहेंगे और कोई कोई मैं बहुत रेयर ऑप्शन ट्रेड करता हूँ। स्टेट बैंक में भी मैंने ट्रेड किया था, मुथूट फाइनेंस की पोजीशन मेरी ओपन है, मणप्पुरम फाइनेंस में भी मैंने ट्रेड किया था। तो ये सारे stocks थे जिसमें मैंने ट्रेड किए थे। अभी मैं अगर आप लोगों को यहाँ पे दिखाऊं तो देखो यहाँ पे प्रॉपर हेडिंग है, सिंबल है। अगर यहाँ पे आप देखोगे तो ग्रॉस नेट प्रॉफिट और लॉस है और यहाँ पे नेट प्रॉफिट एंड लॉस है। तो ये जो बेसिकली है मैं शीट आप लोगों के साथ इसीलिए शेयर कर रहा हूँ कि जो लास्ट वीक में चार दिन थे, चार दिन में से कोई ऐसा एक डे नहीं था जब भी मैंने प्लानिंग के बिना ट्रेड नहीं किया होगा। तो देखो यहाँ पे मैंने डेट भी आप लोगों के साथ बता दिया है। तो ये अगर आप देखोगे यहाँ पे तो मेरा जो सबसे ज़्यादा लॉस था वो आप देखोगे तो एक ये भारती एयरटेल में पहले हुआ था, पर ये भारती एयरटेल की पोजीशन मेरी अभी भी ओपन है क्योंकि मेरा भारती एयरटेल में जो व्यू है वो पोजिशनल व्यू है। अगर मैं ये इसको यहाँ पे जूम करता हूँ तो मैंने आप लोगों को जैसे कि बताया कि ये जो सेकंड लास्ट कॉलम है और लास्ट कॉलम है वो ग्रॉस प्रॉफिट और नेट प्रॉफिट का है। तो मैं यहाँ पे जूम करके आप लोगों को बता देता हूँ कि भाई मैंने जो ग्रॉस प्रॉफिट अगर आप देखोगे तो फोर लाख थ्री थाउजेंड का है और नेट प्रॉफिट जो था वो बेसिकली थ्री एटी सेवन का है। मतलब मैंने लास्ट वीक में सिर्फ चार दिन के अंदर मैंने ऑलमोस्ट आप बोल सकते हो कि मैंने थ्री लाख एटी थाउजेंड का प्रॉफिट किया था। अभी ये क्लाइंट के अकाउंट में जो ट्रेडिंग कैपिटल है वो बेसिकली फोर्टी फोर्टी फाइव लैक्स का ट्रेडिंग कैपिटल है। तो हम लोगों ने फोर्टी फोर्टी फाइव लैक्स के ट्रेडिंग कैपिटल में थ्री लाख एटी थाउजेंड का जो प्रॉफिट किया था लास्ट वीक में। मेरा मोटो आप लोगों को ये बताने का सिर्फ यही है कि भाई मैं जो अपने ट्रेड्स करता हूँ वो प्लानिंग के साथ करता हूँ। मेरा मोटो ये बताने का नहीं है कि देखो भाई मैं कितना प्रॉफिट कर रहा हूँ, कैसे कर रहा हूँ। तो मैं आप लोगों को सिर्फ सिंपल एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आप भी आपके ट्रेड प्लानिंग के साथ करोगे तो आप अच्छा प्रॉफिट कर सकते हो, कभी भी आपको ट्रेड्स के लिए प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आप रेगुलरली बेसिस पे स्टॉक अपडेटेड रहना चाहते हो तो आप मेरे ट्विटर अकाउंट को फॉलो कर सकते हो। मेरा ट्विटर अकाउंट है विजय टी एच के।
तो जो भी मैंने वीडियो में आप लोगों के साथ स्टॉक डिस्कस किए हैं वो आने वाले वीक में मेरे फोकस में रहेंगे, वो आने वाले वीक में अच्छा रिटर्न दे सकते हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को मैंने बताया कि मैंने थ्री लाख एटी थाउजेंड का प्रॉफिट जो किया था वो कौन से कौन से stocks में किए थे और कौन से बेसिस पे किए थे। आप लोगों को पहले से ही अपने ट्रेड प्लान करने चाहिए। मैं ये चीज़ में बहुत बिलीव करता हूँ कि अगर आप पोजिशनल ट्रेडिंग भी करो या इंट्राडे भी ट्रेड करो, पर आपके जो ट्रेड्स है वो पहले से प्लान होने चाहिए। जैसे मैंने यहाँ पे जो भी थ्री लाख एटी थाउजेंड का प्रॉफिट किया है, इसमें से एक भी स्टॉक या इसमें से एक भी ट्रेड ऐसा नहीं है जो मेरा पहले से प्लान नहीं था। अगर मैं कोई पोजिशनल ट्रेड करता हूँ तो वो भी पहले से प्लान होता है। जैसे अभी ये वीडियो में आप लोगों के साथ मैंने बताया जो भी stocks है वो पोजिशनल ट्रेड के टाइप के ही है, तो वो भी मेरे पहले से प्लान होते हैं। अगर मैं कोई intraday ट्रेड करना चाहता हूँ तो वो भी मेरे पहले से प्लान होते हैं। तो मैं विदाउट प्लानिंग कभी भी अपनी ट्रेड को एग्जीक्यूट नहीं करता।
अगर आप प्लानिंग करके ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो ना तो आप लोगों को बहुत सारे एडवांटेज होते हैं। उसमें से एक एडवांटेज ये होता है कि आप मेंटली रिलैक्स रहते हो। अगर आप विदाउट प्लानिंग करके कोई ट्रेड लेते हो तो देखो market अगर थोड़ा ऊपर नीचे भी हो जाएगा तो आपका ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो जाएगा और शायद आपका ट्रेड राइट होगा पर आप वो ट्रेड से एग्जिट हो जाओगे। इसीलिए प्लानिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। प्लानिंग करने के टाइम पे हम लोग स्टॉप लॉस, टारगेट और एंट्री प्राइस सारे डिसाइड कर लेते हैं, तो जब भी वो ट्रेड एग्जीक्यूट होता है तभी हम लोगों को इशू नहीं होता है वो ट्रेड करने के लिए। तो बेसिकली मेरा मोटो ये था कि आप लोगों के साथ मैं बताऊँ कि भाई आप प्लानिंग करके भी प्रॉपर ट्रेड्स कर सकते हो। अगर आप लोगों को मेरा एक वीडियो है जो मतलब इंट्राडे ट्रेड प्लान कैसे करते हो उसके लिए, तो यहाँ पे मैं आई कार्ड में उसकी लिंक डाल दूंगा, आप वो वीडियो भी देख सकते हो। मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि लास्ट मई मंथ में हमारा जो ऑनलाइन बैच था वो ऑलमोस्ट फुल हो चुका था, इसीलिए मैंने आगे और किसी लोगों को मतलब अलाउ नहीं किया था वो बैच में ज्वाइन होने के लिए। तो अगर आप लोगों को मेरे अभी जून मंथ वाले ऑनलाइन बैच में ज्वाइन होना है तो मैं यहाँ पे सारी डिटेल डाल दूंगा, आप वो नंबर पे कॉल करके वो बैच ज्वाइन कर सकते हो। अगर आप लोगों को मेरा ये वीडियो पसंद आया तो आप मेरे वीडियो को लाइक और शेयर कर सकते हो। अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो आप मेरे चैनल को Subscribe कर सकते हो। हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.